प्रदेश के कोने कोने से फरियादी अपनी फरियाद लेकर विज के पास पहुंचते हैं ऐसा ही जनता दरबार आज भी अनिलविज के निवास पर लगा और इस जनता दरबार में आज सैंकडों की संख्या में लोग पहुंचे लोगों की बढ़ती बीड को देखते हुए अनिलविज ने खुद अपनी सीट से उठकर जनता के बीच जाने का फैसला लिया और जनता के बीच पहुंचकर उनकी शिकायत तो सुनी देखे अनिलविज के जनता दरबार की ये तस्वीर है जनता दरबार में लोगों की शिकायते सुनने के बाद अनिलविज मीडिया से भी रूबरू हुए लगाता है बढ़ रही शिकायतों को लेकर अनिलविज ने साफतोर पर कहा कि अब अनिलविज आ गया है और अनिलविज जिन्दा मंत्री है तो कारवाई जरूर करेंगे लोग जैदा हैं तो इसे कोशिस कर रहे हैं कि सारे लोगों को सुना जाए तो लोगों की स्कायते सुन रहे हैं और समाधान के अदेश दे रहे हैं हम कै नहीं तौब सारे शिकाए$थों को सुनने के लिए आ गया न अगया जिन्दा मंत्री हूँ। कारवई करूँ कारूगा नहीं ऐसा एक सोफ्ट वेयर बनाने के लिए मैंने कहा है ताकि हमें पता लग सके कि कौन सी दर्खास कहा गई अभी वो मैनुली बता रहे हैं लेकिन हमारे बस सारी रिपोर्ट आ रही है